सोलोमोन के पाफ लिए के सब सभी लोग विलकाम बेक टू दे चैनल आज हम करने वाले बैटल वीडियो डिट सोलोमोन वर्सिस वाल्ट स्प्राइजन आप से वह पता है काफी ताकत बर बेवलेट है यह उतना कुछ खास लगा नहीं था मुझे अन्वोक्सिंग अला वीडिय अगर अपने नहीं देखा जल्दी से जाके देख लो चैनल में है इसका इसका भी आप जाके देख सकते हो इन दोनों के बीच में बैडल करेंगे और छे पॉइंट का बैडल करेंगे जो पहले ज्यादा पॉइंट ले पाएगा वो होगा विनर और मुझे तो लगता है यह वर्ड्स प्राइजन के सामने कुछ नोकाउट देखने को मिलेगा हमें यह फिर नहीं वो भी देखते हैं एन्ड वर्ड्स प्राइजन अपना ताकत दिखाता हुआ दोनों यह धीमे हो रहे हैं इसके साथ थोड़े से मार्जिन से यह राउंड जीद गया वर्ड्स को देखते हैं क्या होता है एह ऐंड लगते हैं यह वाला रांड ड्रॉब होगया करते हैं जो जो एक पॉइंट है वेल्ट स्प्राइजन के पास है सोलोमोन के पास है इस बार भी फिर से दोनों एक साथ नॉक आउट हो गया है फिर से हो गया है ड्रॉ करते है अगला राउं 3,2,1 लेटी रिप 3,2,1 लेटी रिप लगाता है दो राउंड ड्रॉ हो चुका है देखते है इस वाले राउंड में क्या होगा एक भी पॉइंट नहीं है सोलो मॉन के पास एक पॉइंट है वाल्स प्राईजन के पास तो देखते है आगे क्या होजाए गाईज इस बार नोक आउट हो गया है सोलो मॉन के साथ दो पॉइंट मिल चुका है वाल्स प्राईजन को करते है अगला रहा हूं 321 लेडी रिप 321 लेडी रिप एंड काफी छोटे छोटे अटेक्स देखते हैं किया डेथ सोलोमन इस बार कुछ कर पाएगा या फिर फिर से हर जाएगा एंड इसे साथ 3 पॉइंट ले चुका वर्ड स्प्राइज है 321 लेडी रिप 321 लेडी रिप एंड क्या होता है इस बार गाइस आपको क्या लगता है इस बार क्या होगा मुझा तो लगता है इस बार भी वर्ड स्प्राइजन ही पॉइंट ले लेगा पॉइंट नहीं ले पाएगा डेथ सोलोमन सो देखते है क्या होता है धीमे धीमे these is slow ho ra hai Solomon लेकिन लें मिल कुका है वर Sud One लें छुका है इस बार पॉ exclude सी एकکविठम्न मिल कुका है Solomon तो को आंड 20 पने व thuल स्प opener के पास 3 2 1 लाग्ट अभी लॉंच करते है Solomon को अरे यार अभी होगा लॉंच अन फुल छुका है Solomon in lumin Lehmane लॉँच एंड इसी के साथ तकड़ा वाला नॉक आउट and two point ले चुका है डिद्सोलोमाउन तो काफी करीब आ रहा है ड्रॉ करने के लिए तो देखते है क्या होता है three two one let it rip three two one let it rip and डिद्सोलोमाउन फिस आ चुका है full form में वाफस ही करने के लिए दो पॉइंट लगातार ले चुका है डिद्सोलोमाउन तो देखते है इस वाले राउंड में क्या होता है डिद्सोलोमाउन काफी अच्छा परफॉम कर रहा है धीरे धीरे three point है वाल्स प्राइजन के पास and two point है सोलोमाउन के पास तो देखते है इस बार लगता है नॉक आउट नहीं कर पाएगा and इसके साथ वाल्स प्राइजन को मिल चुका है four point three two one let it rip three two one let it rip and इस बार काफी अच्छे डेक्स दोनों फिर से दोनों ही बाहर चले जा चुके सो फिर से हो गया draw का ते अगला three two one let it rip three two one let it rip and इस बार कोड़ा tilt लाउंच हो गया इसे वज़े थोड़ा लगता स्टैमिना लूज हो चुका सोलोमाउन का and देखते है इस वाले राउंड में कौन जीता है गाइस and इसे साथ सोलोमाउन अपना स्टैमिना खतम कर चुका है and हार गया इस वाले राउंड में भी पाच पॉइंट मिल चुका है वाल्स प्राइजन को एक पॉइंट और ले लेगा तो जीत जाएगा देखते है गले राउंड में क्या होता है three two one let it rip three two one let it rip so देखते है क्या इस वाले राउंड में uo्रश प्राइजन जीत जाएगा यह वाला बैटल की 5 पॉइंट है प्राइजन के पास and two पॉइंट है सोलोमान के पास अगर इस वाले राउंड में सोलोमान हार गया so जीत जाएगा वूर्ड स्प्राइजन जीा वूर्ड स्प्राइजन